हेलो जी, स्वागत है आपका। तो चलिए आज बनाते हैं गर्मा गर्म काठी रोल। तो ये काठी रोल जो है, ये वेज काठी रोल बनाए हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने ले लिया है एक बाउल, उसमें हम डाल देंगे आटा। आटा मैंने यहाँ पर डेढ़ कटोरी लिया है। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। आटे को थोड़ा फैला लिया है और उसमें डाल दिया हमने नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। और अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और सॉफ्ट सा आटा रेडी करेंगे, जैसे कि हम रोटी के लिए रेडी करते हैं उसी तरीके से। मैंने यहाँ पर आटे से बनाया है, आप चाहें तो मैदा भी यूज़ कर सकते हैं या फिर एक कटोरी मैदा, एक आधी कटोरी आटा भी ले सकते हैं। तो मैंने तो सिर्फ यहाँ पर आटा ही लिया है। तो इसको हमें अच्छे से गूँथ लेना है, जैसे कि हम रोटी के लिए रेडी करते हैं उस तरीके से। तो यहाँ पर इसको अच्छे से गूँथ लिया है। अब हम इसके अंदर डाल देंगे थोड़ा सा ऑयल या फिर घी। तो मैंने यहाँ पर घी डाला है, मेल्ट किया हुआ डेढ़ चम्मच। अब आप चाहें तो यहाँ पर तेल भी डाल सकते हैं, ये ज़रूर डालना है जिससे कि जो हमारी रोटी है वो अच्छे से सॉफ्ट बन सके। तो आटा रेडी हो चुका है, इसको रेस्ट के लिए छोड़ देते हैं, तब तक हम स्टफिंग रेडी करेंगे। यहाँ पर मैंने ले ली है प्याज लंबी कटी हुई, गाजर ले ली है, स्वीट कॉर्न्स लिए हैं बॉईल किए हुए, लहसुन ले लिया है बारीक कटा हुआ, हरी मिर्च और लिए है अदरक। और यहाँ पर मैंने ले लिए हैं टमाटर, टमाटर के अंदर के बीज निकाल दिए हैं मैंने और सिर्फ बाहर वाला पार्ट लिया है। देखिए इसमें बीज बिल्कुल भी नहीं है। तो इस तरीके से हमें सब्ज़ी ले लेनी है। आप चाहें तो यहाँ पर शिमला मिर्च भी ले सकते हैं। गैस के पर रख दी है हमने कढ़ाई। कढ़ाई में हम डाल देंगे थोड़ा सा ऑयल। तो ऑयल यहाँ पर डाल दिया है, अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम उसमें डाल देंगे हींग। हींग को बहुत अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे तेल के साथ। और फ्लेम हमने कर दी है मीडियम। और अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ लहसुन। तो यहाँ पर हमने लहसुन डाल दिया है। अगर आप लहसुन नहीं पसंद करते हैं तो लहसुन को स्किप कर सकते हैं। लहसुन के बाद अब हम इसमें डाल देंगे अदरक। अदरक को भी बिल्कुल छोटा छोटा कट कर लिया है। आप चाहें तो अदरक को मैश भी कर सकते हैं। तो अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको भी। और ये आप देख सकते हैं कलर अच्छे से चेंज हो चुका है। इसमें डाल देंगे हरी मिर्च। तो मैंने एक साथ सारी चीज़ें नहीं डाली हैं, एक एक कर कर चीज़ें डाली हैं। तो इस तरीके से बनाएंगे ना तो हर एक चीज़ का अलग टेस्ट आएगा। तो अब हम इसमें डाल देंगे प्याज और गाजर। अगर आप शिमला मिर्च भी डाल रहे हैं तो यहाँ पर शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं। तो इनको डाल देंगे और हाई फ्लेम कर कर इनको लगातार हम चलाते रहेंगे। हमने अभी मीडियम फ्लेम की हुई थी और सारी सब्जियाँ डालकर इसकी कर देंगे हम हाई फ्लेम और इसको लगातार चला लेंगे। हमें इसको पूरी तरीके से सॉफ्ट नहीं करना है, इनका क्रंचीपन बना रहे, सिर्फ हमें इतना ही इनको भुनना है। तो अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक। नमक हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा ही डालेंगे। और इसको अब हम हाई फ्लेम पर ही ऐसे चला लेंगे। तो ये देखिए बढ़िया तरीके से मिक्स हो चुकी है और ये अब हल्की सी क्रंची भी हो चुकी है। मतलब इनका कच्चापन निकल जाए और इनका क्रंचीपन भी बना रहे, इतना हमें इनको रखना है।
तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा नमक और डाल दिया है अब। और ये देखिए, इनको थोड़ा ही टाइम लगता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता। देखिए इतना होना चाहिए। ये देखिए क्रंचीपन बना हुआ है, पूरी तरीके से कच्चापन नहीं है इसमें। और अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर और स्वीट कॉर्न्स। स्वीट कॉर्न्स और टमाटर हम बिल्कुल लास्ट में डालेंगे और इनको भी हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को हमने कर दिया है हाई, स्लो या मीडियम नहीं करेंगे, हाई ही रखेंगे। जैसी सब्ज़ी हमने डाली थी तभी हमने हाई कर दी थी फ्लेम को, तो हाई रखेंगे। तो इसको भी बहुत अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो ये हो चुका है अच्छे से मिक्स। आप चाहें तो यहाँ पर पनीर भी डाल सकते हैं। तो ये रेडी हो चुका है अच्छे से। अब हम इसमें डाल देंगे ऑरिगेनो और डाल देंगे चिली फ्लेक्स। ये दोनों चीज़ें बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इनको स्किप भी कर सकते हैं। और अब हम इसमें डाल देंगे टमाटो केचप। टमाटो केचप अब इसी समय डालेंगे हम। अगर आप इस समय नहीं डालना चाहते तो इनको बाद में भी डाल सकते हैं, पर इस समय डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। पूरी सब्जियों के साथ जो टमाटो केचप है वो बहुत अच्छी तरीके से मिक्स हो जाती है। अब हम इसमें डाल देंगे ग्रीन चिली सॉस। इसको भी बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास ग्रीन चिली सॉस नहीं है तो ग्रीन चटनी भी इसमें थोड़ी सी डाल सकते हैं, ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ी सी डालेंगे। अच्छे से मिक्स कर लिया है। जो हम मार्केट से रोल लेकर खाते हैं ना, उनमें तो बहुत ज़्यादा मसाला होता है। हमने इसको घर पर ही बनाया है, मसाले हम अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो ये हो चुकी है स्टफिंग बढ़िया तरीके से रेडी। इसको ठंडा होने के लिए निकाल लेंगे। और यहाँ पर हो चुका आटा को, आटे का भी रेस्ट। इसको थोड़ा सा हम फिर से सॉफ्ट कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमने वापस इसको सॉफ्ट कर लिया है। और अब हम इसकी, जैसे हम रोटी बनाते हैं ना, उस तरीके से इसकी हम थोड़ी सी लोई निकालेंगे और इसकी हम रोटी बनाएंगे। रोटी से हमें इसको थोड़ा पतला ही बेलना है, तो इसको हम हथेलियों के बीच में रखकर इस तरीके से कर लेंगे और इसको सूखे आटे या फिर सूखे मैदे में कोट कर लेंगे अच्छे से और इसको हम बेल लेंगे। आप चाहे तो चकले पर बेल सकते हैं। तो यहाँ पर हम इसको बेल लेंगे अच्छे से। मेरे चैनल पर सारी आपको इजी रेसिपीज़ मिलती रहेगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए। लास्ट तक वीडियो ज़रूर देखिए। मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि बहुत ही इजी इजी रेसिपीज़ आपके लिए लाती रहूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो यहाँ पर मैंने रोटी को बेल लिया है अच्छे से, थोड़ा लंबा ही बेलेंगे हम। तो ये हो चुकी है रेडी। इसको हम डाल देंगे प्लेट में। इसी तरीके से हम दूसरी रोटी भी रेडी कर लेंगे। अगर हम इकट्ठी सारी रोटी को बेल कर रख लेते हैं ना तो बहुत ही ईजी हो जाता है फिर बनाना काठी रोल को। तो यहाँ पर हमने इसको बेल लिया है दूसरी को भी। और अब चलते हैं तवे की तरफ। तो यहाँ पर तवा अच्छे से गर्म हो चुका है, उसके ऊपर हम डाल देंगे रोटी और इसको हम हल्का सा जब ये नीचे से सीख जाए जब हम इसको पलट देंगे और हाई फ्लेम रखेंगे हम। अब इस पर हम लगा देंगे घी या फिर तेल, जो भी आप लगाना चाहें वो लगा सकते हैं। इस तरीके से हम इसको कर देंगे और इसको फिर से हम पलट लेंगे।
और इस तरफ़ भी हम लगा देंगे घी या फिर तेल। तो इस तरीके से हमें पराठे की तरह ही इसको बनाना है। अगर आपके पास बची हुई रोटी है तो उसको उसको भी आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। बची हुई रोटी को भी थोड़ा सा घी या फिर तेल में इस तरीके से लगा कर सेक लीजिए। उसके बाद आगे का प्रोसेस जिस तरीके से मैं बताऊंगी उस तरीके से आप कीजिए तो काठी रोल आपका बनकर बढ़िया तरीके से रेडी हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं इसको इस तरीके से बना लूँगी। आप इस काठी रोल को बच्चों को स्कूल में भी दे सकते हैं। बच्चों को बहुत पसंद आता है। अगर बच्चों के लिए बनाया तो मिर्च का ध्यान रखें कि मिर्च हमें कम डालनी है। तो यहाँ पर ये अच्छे से सिक चुका है। ये देखिए कितना बढ़िया सा कलर आया है और अब हम इसको निकाल लेंगे और डाल देंगे तवे पर दूसरी वाली रोटी। तो इसको निकाल लिया है प्लेट में। यहाँ पर दूसरी रोटी को भी हम ऐसे ही सेक लेंगे। हल्का सा पहले सेक लिया है, इसको फिर पलट लेंगे। दूसरी तरफ़ हम लगा देंगे घी या तेल और अच्छे से दोनों तरफ़ से सेक लेंगे। ये भी सेक चुकी है। अब हम चलते हैं अगले प्रोसेस पे। तो यहाँ पर जो हमने स्टफिंग रेडी की थी वो हल्की सी ठंडी हो चुकी है। काठी रोल तो गर्मा गर्म ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पर अब हम डाल देंगे इसमें मेयोनीज़। आप चाहे तो यहाँ पर ग्रेट किया हुआ चीज़ भी डाल सकते हैं। अब मेयोनीज़ डालकर इसको बहुत अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। मेयोनीज़ डालने के बाद इसकी जो स्टफिंग है ना वो, वो तो और भी ज़्यादा टेस्टी हो जाती है। तो यहाँ पर हमने इसको मिक्स कर लिया है। अब हम थोड़ा सा टमाटो केचप लगा देंगे, बिल्कुल थोड़ा सा। आप चाहें तो यहाँ पर स्किप भी कर सकते हैं, पर बच्चों को टमाटो केचप बहुत अच्छा लगता है, इसलिए बिल्कुल हल्का सा टमाटो केचप फिर से लगा दिया है और स्टफिंग भर देंगे इसमें इस तरीके से। अगर आप पनीर यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पर पनीर भी लगा सकते हैं। तो अब हम इसको इस तरीके से रोल कर लेंगे हल्के हाथों से। तो यह मैंने थोड़ा छोटा बनाया है, दो बनाए हैं मैंने, एक छोटा एक थोड़ा बड़ा। तो आप अपने हिसाब से छोटा या फिर बड़ा बना सकते हैं और बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। बच्चे फिनिश करके ज़रूर आएंगे और खुश हो जाएंगे। अब हम यहाँ पर ले लेंगे बटर पेपर और उस पर हम इस तरीके से रैप कर देंगे। ये देखिए, और ये जो नीचे का पार्ट है ना, इसको हम इस तरीके से फोल्ड कर देंगे, जिससे ये जो नीचे की स्टफिंग है वो बाहर ना निकले। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है। अब मैं आपको पास से दिखा दूँ दोनों। ये देखिए बहुत अच्छी स्टफिंग बनकर इसकी रेडी हुई है। आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए, इजी रेसिपीज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो ये टेस्टी टेस्टी सी /veg roll की रेसिपी आप कीजिए एंजॉय। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, एंजॉय।